सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope so कि आप लोग सब बढ़िया हो, आपकी जिम अच्छे से चल रही होगी, आपकी हेल्थ भी अच्छी होगी और आप चीट मील नहीं कर रहे होंगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो के थंबनेल में तो आपने देख लिया होगा कि वीडियो किसके टॉपिक के ऊपर होने वाली है, कि क्या नेचुरली एक फैट बंदा, भाई पूरा फैट बंदा कि आ, एक aesthetic बॉडी पा सकता है। तो गाइस सीरियसली बताऊं तो भाई बिल्कुल पा सकता है, वो भी नेचुरली। बस आप ये तीन तीन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखोगे ना तो आपको जैसी बॉडी चाहिए वैसी बनेगी। तो पहली बात तो हम पूरा फुल नेचुरल हैं और स्टीरॉयड स्टीरॉयड कुछ नहीं लिया गाइस सीरियसली, और नेचुरली तो नेचुरली एकदम तो रिज़ल्ट तो तगड़े आते ही हैं, बट लेट आते हैं गाइस, बट होते तगड़े हैं। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं कि जो तीन टिप्स होने वाली हैं वो कौन-कौन सी होने वाली हैं। तो ठीक है, और जो मेरी ये Transformation है ना, यहाँ से यहाँ तक की Transformation, वो मेरी एकदम थ्री मंथ की Transformation है अभी, but fully natural, fully possible, fully मतलब पूरी aesthetic बॉडी तो नहीं आई है, बट हाँ ये है कि twenty to thirty percent changes आपको दिख रहे होंगे फ़ोटोज़ में। ये वाली फ़ोटो देखो और फिर ये वाली फ़ोटो देखो, तो गाइस सीरियसली तुमको थोड़े बहुत तो चेंजेस दिख रहे होंगे, नेचुरल ही हैं ये सारी चीज़ें। और कुछ नहीं, तीन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखना बस, और कुछ नहीं है, बॉडी आपकी बन जाएगी बहुत तगड़ी वाली। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहली जो चीज़ होने वाली है वो हमारी होने वाली है आ, क्या, Workout. गाइस Workout प्लान अपना एकदम एक्यूरेट रखो, रेपिटेशन, वेट वगैरह सारी चीज़ें एक्यूरेट रखो गाइस सीरियसली। अब बताऊं आपको कि Workout कैसे इफेक्ट करेगा आपकी बॉडी को। सबसे पहले तो एक चीज़ बताओ कि आप आ, आ, एक दिन में कितनी मसल करते हो, एक मसल या दो मसल? गाइस बहुत से लोग एक मसल करते हैं, बहुत से लोग किसी को फॉलो करते हैं कि गेनिंग पे हैं तो एक मसल करेंगे। तो गाइस सीरियसली बताऊँ ना, वो चीज़ें बहुत बेकार हैं। एक मसल बिल्कुल मत करो, क्योंकि यार ये चीज़ सोचो कि अगर एक मसल एक दिन में करोगे तो एक हफ्ते में वो मसल एक ही बार ट्रेन होगी, और फिर अगले हफ्ता आएगा तो उसमें भी एक ही बार ट्रेन होगी। बट अगर गाइस तुमने मंडे को ये वाली मसल ट्रेन करी है और उसको अगर तुम ले जाओगे अगले मंडे को, तो गाइस रेस्ट कितनी देर का, कितने दिन का हो गया उस मसल में, सेवन डेज़ का अप्रोक्स रेस्ट हो गया। तो गाइस फिर कहाँ की भाई इतनी, मतलब फिर टाइम तो तुम ही खींच लोगे और बॉडी रेस्ट में हो जाएगी इतनी वो वाली मसल। तो guys seriously workout plan split कर लो, दो मसल पर डे कर लो। अब दो मसल पर डे ऐसे कर लो कि पहले दिन मंडे को चेस्ट और शोल्डर ले लो, फिर उसके बाद ले लो बैक और बाइसेप, और उसके बाद ले लो लेग। लेग को एक सेपरेट दिन दो, क्योंकि लेग एक हमारी एक ऐसी मसल है जिसमें तीन या चार मसल जुड़ती हैं। अब गाइज ये देखो, चेस्ट में तो एक चेस्ट होगी, अपर बॉडी पार्ट में यहाँ तक हमारी चेस्ट, बैक, बाइसेप, ट्राइसेप, चार बार हम ट्रेन करते हैं अपर पार्ट को। और गाइस कोई कोई लोग तो लोअर पार्ट को एक ही बार ट्रेन करते हैं पूरे दिन में, और कोई कोई तो करता भी नहीं है। तो गाइस सीरियसली लेग के Workout को बिल्कुल मिस मत करना। कोई भी मसल मिस कर लो पर लेग के Workout को बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि गाइस लेग के Workout से तुमने ये चीज़ देखा होगी कि गाइस मैं थोड़ा आ, वैसे लेवल पे चला जाऊँगा तो प्लीज़ आप इसका गलत मत लेना। तो लेग लेग हम जब ट्रेन करते हैं ना तो हमारा जो स्पर्म लेवल होता है ना वो इंक्रीज़ होता है। तुम देख लेना, कहीं से उठा के देख लो कि स्पर्म लेवल कौन सी वाली मसल से बढ़ता है। तो गाइस अगर तुम लेग की एक्सरसाइज करते हो तो स्पर्म लेवल तुम्हारा बढ़ता है। और गाइस सीरियसली पूरी bodybuilding में स्पर्म बहुत मैटर करता है। स्पर्म से ही तुम्हारी बॉडी बनती है। एक्चुअली ये बात सच है, मानो या मत मानो। चलो ये सब छोड़ो, तो ये चीज़ के लिए हम अलग से टॉपिक बना देंगे, अलग से एक वीडियो बना देंगे, वो चीज़ छोड़ो सारी। तो मैं क्या कह रहा था कि Workout प्लान हमेशा स्प्लिट करके करो। मंडे को वही चेस्ट और शोल्डर, फिर बैक बाइसेप, फिर लेग, फिर अगले दिन ही वो चीज़ कर लो, तो वो चीज़ बहुत सही रहती है। इसमें हम दो बार ट्रेन कर रहे हैं किसी मसल को तो वो चीज़ इफेक्ट करेगी बहुत ज़्यादा वाली। तो जिसमें रेस्ट हमारी बॉडी में एक हफ्ते मतलब कि तीन दिन बाद ही हम दूसरी मसल को, उसी मसल को ट्रेन कर लेंगे, तो गाइस सीरियसली अफेक्ट तुमको दिख जाएगा, Transformation तुम्हारी दिख जाएगी उस मसल पे। तो वो चीज़ें करो, बेस्ट हैं। और गाइस सीरियसली एक चीज़ और बताऊँ तो आपको कि अगर आप, आपका गोल कुछ भी हो, ये Fat to fit वाला ही नहीं कह रहा मैं, कुछ भी हो गोल आपका, कि जैसे आपकी स्किनी बॉडी है, आपको मस्कुलर बॉडी करनी है, वेट बढ़ाना है, घटाना है, कुछ भी प्लान है, तो गाइस Workout प्लान स्प्लिट करके करो, बहुत तगड़ा रिजल्ट देता है। और एक चीज़ और कि अगर आप जैसे, और गाइस सीरियसली तीन चीज़ों पे बिल्कुल ध्यान देना, चेस्ट वाली एक्सरसाइज वाले दिन बेंच प्रेस, और बैक वाली एक्सरसाइज वाले दिन डेडलिफ्ट, और लेग वाली एक्सरसाइज वाले दिन स्क्वाट। इन तीनों पे इतनी कंसंट्रेशन पार लो ना कि एक तो फॉर्म सही करना है इसकी, कोई कोई लोग तो एकदम लेग के स्क्वाट में बैठते ही नहीं है नीचे, तो वो चीज़ गलत है, वो चीज़ बिल्कुल मत करना। और एक चीज़ और कि अगर इन तीनों चीज़ों पे इफेक्ट पड़ेगा ना गाइस, ये पहली बात तो ये तीनों वाली एक्सरसाइज जो है ना, डेडलिफ्ट और बेंच और आपकी वो स्क्वाट, ये ओल्ड स्कूल की एक्सरसाइज है पहली बात तो, इनको कोई भी एक्सरसाइज बीट नहीं कर सकी है अभी तक। तो ये चीज़ तो तुम मान ही लो कि ये तीन एक्सरसाइज तो मेन है। हमेशा ही अगर कोई भी चेस्ट वाले दिन मसल ट्रेन कर रहे हो तो बेंच प्रेस ज़रूर करो, बैक कर रहे हो तो डेडलिफ्ट ज़रूर करो, चाहे कम करो, चार या तीन सेट ले लो, नॉर्मल रैप बारह से पंद्रह निकालो, बट करो। स्क्वाट करो तो पूरा डीप जाओ, चाहे वेट कम कर लो, ऐसा नहीं कि तीस तीस और चालीस चालीस दोनों साइड लगा दी और भाई आवाज़ निकाल लो कि हो ही नहीं रही हमसे, बैठ ही नहीं पा रहे नीचे, थोड़ा सा यहाँ से इतना तुम्हारे हिप्स है इतना नीचे आएगा फिर ऊपर हो जाए, तो गाइस कोई फ़ायदा नहीं हो उस चीज़ का। तो उस चीज़ का हमेशा ध्यान रखो। तो हमारी जो पहली वाली चीज़ थी Workout, वो मैंने आपको समझा ही दिया है। और एक चीज़ और Workout में हमेशा ये ध्यान रखना कि अगर कोई भी एक्सरसाइज जैसे बाइसेप कल लगा रहे हो आप फाइव फाइव के जी से, तो गाइस अगले हफ्ते, जैसे एक हफ्ते में दो बार उसको ट्रेन कर रहे हो ना, तो उसमें तो पाँच पाँच के ही स्टार्ट करना, बट अगले हफ्ते ट्राई करना कि हर चीज़ में, हर एक्सरसाइज में वह टू पॉइंट फाइव के जी इंक्रीज़ करने का। बेंच प्रेस कोई अगर लगा रहा है फिफ्टी या फिफ्टी फाइव के जी की, तो आप ढाई किलो दोनों साइड बढ़ा देना, तो जो फिफ्टी की लगा रहा होगा वो फिफ्टी फाइव की लगा लेगा और जो फिफ्टी फाइव की लगा रहा होगा वो सिक्सटी की लगा लेगा। इससे इफेक्ट ये पड़ता है कि अगर आप वेट स्ट्रेंथ बढ़ेगी, एक तो पहली बात, और स्ट्रेंथ बढ़ती है तो गेन बहुत तगड़े आते हैं, तो वो चीज़ आप बिल्कुल ध्यान रखना, वो चीज़ बहुत सही होती है। तो बस हमारे जो पहला वाला टॉपिक था, वो पहली वाली जो टिप थी वो ख़त्म, वो हमारी थी Workout. तो अब दूसरी वाली टिप टिप की बात करने वाले हैं। दूसरी वाली टिप होने वाली है आपकी न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन बॉडी को बनाने में सिक्सटी परसेंट हेल्प करता है। सीरियसली गाइस, सिक्सटी परसेंट आपकी डाइट और ट्वेंटी परसेंट आपका Workout और ट्वेंटी परसेंट आपका तीसरा वाला, वो मैं बता दूंगा आपको। जो सेकंड वाला है हमारा वो है आपको न्यूट्रिशन। गाइस सीरियसली आपका जो गोल है उसके हिसाब से आप चेक कर लो कि जैसे अगर किसी का वेट बढ़ाने का गोल है, गेन करने का गोल है, तो गाइस दो सौ से तीन सौ कैलोरी उसको सरप्लस में जाना पड़ेगा। और गाइस मैं नीचे एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि उसमें आप अपना वेट और हाइट के अकॉर्डिंग एक वो आपको कैलोरीज काउंट करके दे देगा, मेंटेनेंस कैलोरीज, कि आप उसको, कि जैसे किसी का वेट सेवेंटी एट के जी है और हाइट जो भी है उसको वो डालेगा वहाँ, तो उसमें एक ऐसा मेंटेनेंस कैलोरी आ जाएगी कि अगर आप इतनी कैलोरी कंज्यूम कर रहे हो तो आपकी बॉडी मेंटेन रहेगी उसी वेट पे। तो वो चीज़ मैं आपकी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको कैलकुलेटर है वो वो चीज़ दे दूंगा आपको। और तो यही थी एक तो। और गाइस हमेशा ये ध्यान रखना, कोई बंदा सरप्लस में है तो दो सौ से तीन सौ कैलोरीज को सरप्लस करना है, तो उसके अकॉर्डिंग वो अपनी डाइट बना ले और मतलब देख लें नेट वेट से कि एक इस वाली मील में कितना होता है, इस वाली मील में कितना होता है, तो वो चीज़ वो चीज़ सरप्लस में रहेगा दो सौ से तीन सौ, तो फ़ायदा हो जाएगा, उसको गेन कर लेगा बहुत तगड़ा वाला। और गाइस सीरियसली इतना अम्मी सरप्लस में मत चले जाना कि पाँच सौ छः सौ कैलोरी एक ही दिन में बढ़ा रहे हो, तो वो कुछ नहीं करेगा, वो आपका फैट बढ़ाएगा बस। जो लोथरा होता है एकदम फैटी बॉडी फैटी बॉडी कर देगा, उस चीज़ को बिल्कुल मत करना। और आपको अगर सेम वेट पे मस्कुलर बॉडी चाहिए तो गाइस आप डाइट अपने मेंटेनेंस कैलोरीज के अकॉर्डिंग करना। और एक चीज़ और जो अहम करती है हमारी न्यूट्रिशन में, वो है हमारा प्रोटीन। तो प्रोटीन का ये सवाल आता है बिगनर्स का आ, कि हमको प्रोटीन कितना इंटेक करना चाहिए। तो गाइस सीरियसली अगर तुम जिम कर रहे हो ना, तो अपने वेट का टू पॉइंट वन से मल्टीप्लाई कर दो, जितना आएगा उतने ग्राम आपको प्रोटीन चाहिए, समझे। तो जैसे अगर किसी का फिफ्टी वेट है, फिफ्टी तो बहुत कम हो गया, तो मान लो फिफ्टी मान लो, चलो अभी फिफ्टी किसी का वेट है, तो टू पॉइंट वन से उसका मल्टीप्लाई करोगे तो आपका बैठेगा एक सौ दस।
एक सौ दस। तो गाइस एक सौ दस उसको कैलोरीज इनटेक करनी ही पड़ेंगी, वो बहुत ज़रूरी है। तो बस चीज़ का ये था। और गाइस सीरियसली एक चीज़ है ना, अपनी ना प्रोग्रेस रिपोर्ट बना के चलो कि अपनी एक डायरी बना लो कि उसमें आ, हमेशा सुबह खाली पेट कितना वेट है तुम्हारा वो चीज़ नोट करते रहो कि अगर कोई भी किसी का भी जो भी गोल है कि उसमें अगर उसको इफ़ेक्ट दिख रहा है कि इस हफ्ते इतना वेट था, इस हफ्ते इतना हुआ है, इस हफ्ते इतना हुआ है, अगर चेंजेस दिखते हैं तो आप सही जा रहे हो, और चेंजेस नहीं दिखते हो तो आप कैलोरीज सरप्लस में कर देना, थोड़े बहुत सौ कैलोरीज बढ़ा देना। सौ कैलोरी का मतलब होता है गाइस या तो एक चपाती या फिर कोई एक केला, मतलब बनाना यूज़ कर सकते हो। तो वो चीज़ तो सौ इतनी ही बढ़ाना, वेट मेंटेन करके चलोगे, वेट कैलकुलेट करके चलोगे, डायरी में लिखते चलना कि इस तारीख को इतना था, इस तारीख को इतना था, इस तारीख को इतना था। और वेट कब कैलकुलेट करना ये और सुन लो गाइस, सुबह वाले दिन खाली पेट जब हुआ फ्रेश व्रेश होके एकदम, फिर वेट कैलकुलेट कर लो, उसको नोट कर लो, तो बस। और गाइस सीरियसली अगर तुम ट्रांसफॉर्म कर रहे हो ना तो हर दिन अपनी एक फ़ोटो लो। अब फ़ोटो लोगे ना तो फिर, आ, मतलब ये हो जाएगा कि आ, अब तुम उस वाले फ़ोटो पहले दिन जो खींचा है और फिर पंद्रहवें दिन जो फ़ोटो खींचा है उसमें तुमको अगर इफेक्ट दिख रहा है तो भाई सीरियसली इफेक्ट तो दिखेगा। अगर तुम सच्चे दिल से मेहनत करोगे, सच्ची लगन से मेहनत करोगे तो इफेक्ट तो दिखेगा ही। तो वो चीज़, तो हमारी ये दूसरी चीज़ थी हमारी डाइट, वो टॉपिक ख़त्म। तो दूसरी टिप भी थी जो हमारी नेचुरल, वो ख़त्म डाइट। अब जो गाइस सीरियसली तीसरी जो टिप होने वाली है ना, जो तीसरी जो फैक्टर अफेक्ट करता है अपन की बॉडी को ग्रोथ करने में, वो गाइस सीरियसली स्लीप, नींद। अगर गाइस तुम्हारी नींद पूरी हो रही है, सात से आठ घंटे की नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आ, नींद ले रहे हो तो गाइस सीरियसली तुम्हारी बॉडी एकदम फील फ्री करेगी, अगले दिन उसको एनर्जी और आएगी और फिर आ, तुम और जोश के साथ एक्सरसाइज लगाओगे और तुम्हारी बॉडी एनर्जाइज रहेगी। अगर गाइस तुम नहीं सो रहे हो, कोई कोई की आदत होती है कि वो सो ही नहीं पाता, तीन से चार घंटे सोता है, तो गाइस वो चीज़ नहीं, सांस अपनी बॉडी को इतना कैपेबल करो, इतना बनाओ कि सात से आठ घंटे सोए सोए बॉडी। क्योंकि गाइस जो सोने का टाइम होता है ना कि बॉडी को रेस्ट मिलता है, और बॉडीज़ की जो मसल की ग्रोथ होती है ना वो सीरियसली बताऊँ तो तुमको रात में ही होती है। क्यों? क्योंकि रात में ही सारे मस्कुलर एकदम बॉडी तुम स्टेट तुम कुछ काम नहीं कर रहे होते हो, तो बॉडी की आ, सारी जो मसल जो फटी होती है उसको रिकवर होता रहता होता रहता है, जो तुमने सुबह से लेकर शाम तक डाइट खाई है तो इसीलिए। और गाइस गेन कर रहे हो ना तो एक बहुत चीज़ तगड़ी बताऊँ ना जो मैंने फॉलो करी थी, मेरा वेट था सिक्सटी फोर या सिक्सटी फाइव के जी, अब आके सेवेंटी फाइव हुआ है, वो भी बढ़िया वाला। वो पता है कैसे हुआ है? तो कुछ मत करना, जैसे सात से आठ, जैसे तुम दस बजे सोए, और सुबह तुम जागते हो छः बजे जाग रहे हो यार, तो गाइस एक चीज़ करना, थोड़ा बहुत ऑकवर्ड लगेगा बट बेस्ट होगा कि आप दोपहर में क्या करो कि जैसे दोपहर में नहीं, जैसे कि सात दस बजे सोए छः बजे जग रहे हो, तो गाइस बीच में एक अलार्म लगा लो बारह या साढ़े बारह या एक बजे का, उसमें उठ के अपना प्रोटीन इंटेक करो, फिर दोबारा सो जाओ। तो बस वो चीज़ इफेक्ट पता है क्यों करती है, क्योंकि अगर आठ घंटे तुम बॉडी में सो रहे हो, एक तो बॉडी में कुछ जाएगा नहीं अंदर, तो जाएगा नहीं तो अंदर तो रात में, रात का जो टाइम होता है बॉडी को कुछ मिल रहा नहीं होता है, तो वो चीज़ एकदम थोड़ी आ, हो जाती है। अगर रात रात में तुम उठ के एक बार प्रोटीन इंटेक कर रहे हो फिर सो जा रहे हो, तो भाई सीरियसली वो बहुत इफेक्ट करेगा बॉडी को। ट्राई करना। और वीडियो का एंड यहीं करते हैं, वीडियो होगी ख़त्म। और अगर गाइस इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए गाइस प्लीज़ फॉलो मी, और अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करो और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। और आपका भाई ऐसी Transformation अभी ये तीन महीने वाली होगी गाइस, सीरियसली नेचुरली फुल, और आगे की करूँगा। अभी ये करंट जो फिजिक है वो वाली, ये वाली थंबनेल में देख ही ली होगा अपनी कि फ्रॉम दिस टू दिस वाली। तो इसके बाद में मैं यहाँ से अगले उसमें तक, अगली जो मेरी फिजिक की कंडीशन बैठेगी तीन महीने बाद, वो भी डालूँगा, उसकी भी वीडियो आएगी अलग। और गाइस सीरियसली और आपको कैसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए उस टाइप का कंटेंट कमेंट में कर देना, मैं आपको एकदम बहुत सही चीज़ बताऊंगा। और guys thank you for your support, आपने बहुत पूरी वीडियो देखी। और guys thank you at all, Radhe Radhe.